Welcome to the course of software engineering. आज हम पढ़ेंगे Management Spectrum क्या होता है। Management Spectrum को हम 4 P's भी बोलते हैं और ये 4 P's ही असल में किसी भी Project को अच्छी तरह इफेक्टिवली मैनेज करने के लिए हम इन 4 P's पर फोकस करते हैं। और वो 4 P's हैं People, Product, Process और Project. कि किसी भी Project की वो जो हमने शुरू में पढ़ी थी कि कंसर्न्स जो होते हैं क्वालिटी, रिस्क वगैरह वगैरह, तो उनको देखने के लिए जो 4 P's जो हैं, जो बेसिकली Spectrum होता है, वो हमारा इन 4 बातों के गिर्द घूमता है। वो हमारे People, और जो People क्या करते हैं, People मोस्ट इम्पोर्टेंट एलिमेंट होते हैं किसी भी Project की सक्सेस के लिए। उनको रिक्रूट करना मतलब उन्हें हायर करना, मीन सिलेक्शन का पूरा Process उनका, फिर उनकी परफॉर्मेंस को मैनेज करना, फिर उनकी ट्रेनिंग अपनी कंपनी के हिसाब से, फिर उनकी कंपनसेशन मीन सैलरी या जो भी और बेनिफिट्स होते हैं मेडिकल वगैरह वगैरह, फिर उनकी कैरियर डेवलपमेंट मीन उनकी आ, उनकी जो वो, क्या कहते हैं वो तरक्की देना उन्हें, उनको उनका रिवॉर्ड देना, उनका कैरियर को ग्रो करना, ये ना लगे कि कोई बंदा कैरियर में स्टक हो गया, उसकी ग्रेजुअली उसके कैरियर को क्या वो डेवलप होना चाहिए। फिर ऑर्गेनाइजेशन, फिर का कल्चर ऑर्गेनाइजेशन का कि ऑर्गेनाइजेशन में किस तरह काम होता है, ऑर्गेनाइजेशन पॉलिटिकल अफेयर से पाक होनी चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन में फेवरिज्म नहीं होनी चाहिए किसी भी Project को सक्सेसफुली कंप्लीट करने की। फिर वर्क डिज़ाइन क्या है आपका, मीन एक स्ट्रक्चर किस तरह है, कि आप फंक्शनल बेस करते हैं, आप Project बेस करते हैं। फॉर एग्जांपल जितने भी फ्रीलांसिंग बेस्ड कंपनीज होती हैं वो Project बेस्ड चलती हैं, जबकि जितनी भी Product बेस्ड कंपनी होती हैं वो फंक्शनैलिटी बेस्ड चलती हैं। और then team का कल्चर किस तरह है डेवलपमेंट का, कि वो किस तरह कोड करता है, वो उनका कोडिंग स्टाइल क्या है, वो किस तरह अगर एरर आए तो दूर करते हैं, उनका कोड शेयर करने का क्या तरीका है, कोड की वर्जनिंग का क्या तरीका है। तो ये सारी चीज़ें हम जो फैक्टर कंसिडर करते हैं People के लिए। तो पहला Spectrum में जो पी है वो हमारा People कहलाता है। दूसरा जो पी है वो हमारा Product कहलाता है, कि जो भी सॉफ्टवेयर बिल्ट हो रहा है वो उसका ऑब्जेक्टिव, उसका स्कोप और उसके अल्टरनेटिव सोल्यूशन और उसकी कंस्ट्रेंट, तो ये हम फोकस होता है हमारा Product के दौरान। मतलब उसके ऑब्जेक्टिव के मेन फोकस जो गोल है Project का, उसको हासिल करने के लिए हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्या क्या हैं। फिर हमारा स्कोप क्या है, मीन बाउंड्रीज़ क्या है, कि एक मॉड्यूल का स्कोप क्या है। अगर आपके Project के अंदर 10 मॉड्यूल हैं तो हर मॉड्यूल का अपना स्कोप होगा, हर मॉड्यूल की अपनी बाउंड्रीज होंगी, हर मॉड्यूल के लिए अपनी एक्सेस होगी। जस्ट लाइक आप ये देख लें कि अगर फेसबुक में आप पेज की फंक्शनैलिटी और एक ग्रुप की फंक्शनैलिटी, दोनों फंक्शनैलिटी अलग होती हैं। आप फेसबुक में यूज़ करते हैं ना, आपने अगर बनाया हो पेज एक बनाया और ग्रुप बनाया, तो दोनों मॉड्यूल की फंक्शनैलिटी अलग अलग हैं, जबकि आपने जो प्रोफाइल बनाई है उसकी फंक्शनैलिटी अलग है, जबकि आपने कोई न्यूज़ फीड बनाई है वो जो आपकी अपडेट हो रही है उसकी फंक्शनैलिटी अलग है, जबकि आप कोई उस पर गेम्स खेल रहे हैं तो उसकी स्कोप और फंक्शनैलिटी अलग है। तो हर किसी की एक बाउंड्री है, हर काम एक बाउंड्री में हो रहा है, तो इसको हम एक स्कोप कहते हैं उस Project का। फिर उसके अल्टरनेटिव सोल्यूशन के एक अगर सोल्यूशन है तो उसके हम मज़ीद for example in case of risk के उसका मज़ीद अल्टरनेटिव सोल्यूशन क्या हो सकते हैं। मगर अगर मतलब कि एक सोल्यूशन फेल हो गया तो उसके अल्टरनेट में, उसके मुतबादल में कौन सा ऐसा सोल्यूशन है जो मौजूद है। फिर उसकी कॉन्स्ट्रेंट्स क्या हैं, वो कंडीशंस, वो लिमिटेशंस, वो फार्मूलाज, वो यूज़र की वो जी ऐसी ख्वाहिशात जो कि महदूद करती हैं, जो कि हमें कोई रिस्ट्रिक्ट करती हैं किसी भी काम को करने के लिए। फॉर एग्जांपल आप यूट्यूब पे कहते हैं कि कंटेंट ये है वो किड्स के लिए है तो वो एटीन के ऊपर शो नहीं होगा, जो जो एटीन प्लस कंटेंट है वो किड्स के लिए शो नहीं होगा। तो ये एक रिस्ट्रिक्शन है जो कि आप पुट करते हैं जब भी आप Product का फोकस करते हैं। Then the next P is the process, the set of framework activities and software engineering tasks to get the job done. कोई भी, हम ये बड़ा डिटेल में पढ़ चुके हैं कि जो भी एक्टिविटीज़ है, पूरा फ्रेमवर्क है किसी भी सॉफ्टवेयर को काम कर को मुकम्मल करने के लिए, वो हमारी एक्टिविटीज़ क्या कहलाती हैं, वो हमारे टास्क होते हैं, वो माइलस्टोन्स होते हैं, वो वर्क प्रोडक्ट्स होती हैं, वो हमारे क्यू ए पॉइंट्स होते हैं, क्वालिटी एश्योरेंस पॉइंट्स होते हैं। तो ये हम बड़ा डिस्कस कर चुके हैं ब्रीफली हमारे शुरू के लेक्चर्स में। मैं आपको इधर इसको पिन भी कर देता हूँ, आपको उधर शो भी होगा। Project all work required to make the product और रियलिटी, प्लानिंग, मॉनिटरिंग, कंट्रोलिंग। तो ये तीन फोकस होते हैं जब भी हम Project को फोकस कर रहे होते हैं। तो हमारा प्लानिंग किस तरह है, मतलब प्लानिंग में हमारी कॉस्ट एस्टिमेशन आती है, हमारी स्केड्यूलिंग आ जाती है, हमारा उसका मॉनिटरिंग आ जाता है, उसकी रिस्क असेसमेंट वगैरह वगैरह। मॉनिटरिंग में हमारी उसकी क्वालिटी के मॉनिटरिंग, उसका सारा चेक एंड बैलेंस, फिर स्टाफिंग वगैरह, और फिर कंट्रोलिंग में उसका क्वालिटी का मेजरमेंट्स, उसके डिफरेंट मेजरमेंट्स और उसका काम अकॉर्डिंग टू स्केड्यूल हो रहा है, उसका बजट्स के बजट के अंदर हो रहा है। तो ये सारा कंट्रोलिंग हमारा इस Project के फोकस में आता है। तो ये चार पीस हैं, जब भी हमने Project को मैनेज करना होता है तो इन चार पीस से हम इस, इसको हम Management Spectrum भी बोलते हैं, और इसी Spectrum से हम किसी भी Project की इफेक्टिवली Management कर सकते हैं। तो इसमें अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, तो आ, मैं आपका आंसर भी दूंगा। तब तक अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें और keep watching and thank you.